नमस्कार दोस्तों मैं शानली दियाल वेलकब तो सीपी स्मार्ट क्लासेज तो जैसे कि आपको पता ही है डिये ट्रिपल असबी की जो वेकैंसी है वो आ चुकी है जिसमें जो हमारे पद मैंने आपको लास्ट क्लास में बताये थे कुल पद जो है वो 182 पद है ठीक है जिसमें की हमारे स्टीपी स्मार्ट क्लासेज ने आप्लिकेशन जो है उस पर डी ट्रिपल असबी की डी ट्रिपल असबी की म्यूजिक की क्लासेज स्टार्ट कर दी है जो कि पेड क्लासेज है ठीक है तो जिस किसी को भी हमारा कोर्स परचेश करना है वो इस नमबर पार कॉंडेक्ट कर सकता है तो यहां पर आपको लाइफ क्लासेज मिलेंगी टैस्ट मिलेंगे जिनको आप अटेंप्ट करके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी तैयारी का पता कर सकते हैं कि किस तरह से हमारी तैयारी कितनी हो चुकी है ठीक है तो मेरा आज जो टॉपिक है यूजीट का वो है संगीत का प्रमुक गन्थ ऐसी तो बहुत से गन्थ हैं जैसे प्रमुक जो हैं बहुत सारे हैं लेकिन जो प्रमुक है जो सबसे जाद़ा प्राचीन है या पुराना है या सबodar्या ग्रंथ मान लीजे वो है हमारा नाट्य शास्त्र ठीक है तो किनके द्वारा रचित है ये भरत प्रत नाट्य शास्त्र ठीक है नाट्य शास्त्र नाट्य शास्त्र जो है वो प्रत्थम उपलग्त ब्रंत है ठीक है उसके बाद नाट्य शास्त्र का या नाट्य शास्त्र को दूसरे नाम से भी जानते हैं नाट्य शास्त्र का दूसरा जो नाम है वो है पंचम वे और नाट्य शास्त्र का जो समय बताया गया है नाट्य शास्त्र का जो समय बताया है वो चोथी और पंचमी शताब्दी बताया गया है ठीक है तो नाट्य शास्त्र द्वारा नाट्य शास्त्र द्वारा रचित अचार्य भरत मुनी ठीक है उसके बाद इसमें कुल जो अध्याय माने गए है कुछ इंपोर्टन चीजे इसमें जो मिन मिन है इसमें जो कुल अध्याय है 36 अध्याय है ठीक है भरत ने कितने अलंकार माने है भरत ने इसमें 33 अलंकार माने है ठीक है भरतने स्वर 22 स्वर साथ विकरत स्वर 22 शूतियां और साथ शुद्य स्वर माने हैं 22 25 शुद्यों पर साथ शुद्य स्वर माने हैं एक सब्कत पर ठीक है तो इस तरीके से ही हमारी पेड क्लासिस चल रही हैं और इसी तरीके से हमारी क्लासिस में बिल्कुल डैक्ट पढ़ाये जा रहा है ठीक है इस तरीके से बहुत सारे ग्रंट हैं जैसे की कौन कौन से हैं जैसे संगीत रतना कर है ठीक है संगीत पारिजात है ब्रदेशी है ठीक है ब्रदेशी है तो इस तरीके से ये हमारे बहुत सारे मुखे ग्रंट हैं जिनके बारे में एक्जाम में पूछा जाता है ठीक है तो इन सभी ग्रंटों के बारे में हमारी क्लासिज में ग्रंट है या और भी बहुत सारे चीजे हैं इस तरह से हमारी क्लासिज में पढ़ाया जा रहा है तो जिस किसी को भी हमारा कोर्स पर्चेस करना है बोड पर लिखे नंबर पर आप कॉंडेक्ट कर सकते हैं और यहां जाकर आप हमारा कोर्स पर्चेस कर सकते हैं ठीक है धन्यवाद